रेडियो मिर्ची 98.3 FM पर मैं नवीद हूँ आपके साथ अमुमन रोज साड़े साथ बज़े आप मुझे सुनते हैं क्योंकि मुर्गा सुनना होता है आपको इस वक्त जब मैं ये रेकॉर्ड कर रहा हूँ तो रात के साड़े नौ बज रहे हैं स्टूडियो में अकेला नहीं हूँ स्टूडियो में रोहन भी है जिनको मैंने बुलाया है रोहन के पिता जी की सोच इस तरह की है के लड़किया अगर साड़े नौ बज़े के बाद घर से निकलती हैं मुझे अफसर से के बहुत खलत सोच है आपके पापा की शुक्रिया कि आप इस वक्त जे स्टूडियो आए तो परिशान तो नहीं है नहीं न refers थैंग्यों सॉ मुच्छ पठैपिजी को गॉल हुँ जी बैद बैस को परिशान शापा को च्रुशन पीए कघञ़ एक है बहुत देर से मार रहे हैं पापा पतानी क्यों पकड़के रहा है है अप्रेस करें अहीं कुछ भी ना चाहिए मुझे इसकी गल्ती दिपिटेगा लाई कुछ भी नहीं किया वहिया साड़े नौ बजे घर से निकल रहा था सुधीर साहब आपके घर की लड़कियां मेरे घर की लड़कियां अपने लड़के की पिटने की आवाद सुनाई दी साड़े नौ बजे तो जान निकल गई आपकी सुधीर साहब मैं हाद जोड़के सबसे पहले आपसे शमा चाहता हूँ क्यूंकि रेडियो पे मैंने आज तक किसी का इतना दिल नहीं दुखाया और मैं आप सब सुनने वालों को भी कह रहा हूँ कि कभी जिन्दगी में किसी का इतना दिल मच दुखाईएगा अब मैं रेडियो मिर्ची से नवेद बोल रहा हूँ और रोहन बिल्कुल ठीक है और मेरे साथ है स्टूडियो में बैठा वहा है पापा मैं ठीक हूँ पापा मैं बिल्कुल ठीक हूँ पर आप प्लीज बुरा मत मानियेगा सुधीर साब आप ये खुद मुझसे कह रहे थे किस कॉंस्टूशन में लिखा हुआ है कि साड़े नौ बज़े कर लड़का घर से बाहर निकले तो उसकी टांगे तोर दूँ सुधीर साब लड़कियां उनके लिए भी तो यही कॉंस्टूशन है उनके लिए भी तो यही उसूल है उनके लिए भी तो यही कानून है और उसी जगह आप ये कह रहे हैं कि साड़े नौ बज़े कर लड़कियां घर से बाहर निकलेंगी तो रेप तो होती ही पिर तयार रहे हैं लोग रेप करवाने के लिए क्यों सोचते हैं सुधिर साब ऐसा सुधिर साब प्लीज रो ये मत अगर आपको वाकरी में ऐसास हुआ है कि आपकी खलुती थी ये सोचना बलके आप भी लोगों को इस समझाएएगा किसी और तरीके से कि जो लोग ये सोचते हैं कि लड़कियां बाहर निकलती हैं रात में साड़े नौ बज़े के बाद तो उनके रेप हो जाते हैं तो लड़की ना लगाया करें उस वक्त असल में लड़की लफ्स पता नहीं हमें क्यों गयर सा लगने लगता है इसी में तो है आपकी बहन इसी में तो है आपकी माँ और इसी में है आपकी बीवी इसी में है आपकी बेटी और एक बात मैं आपको और बताओं ये लिख के रख लीजे जो लोग ये कहते हैं कि लड़कियां घर से रात में बाहर निकलती हैं तो रेप होते हैं अगर हम सब उनकी बात मानने लगे न तो वो दिन दूर नहीं जब वो ये भी कहने लगेंगे कि लड़कियां सांस लेती हैं तो रेप होते हैं तो छुड़वाना पड़ेगा हमें सांस लेना प्राब्लम पता है कहा है सुदीड साब प्राब्लम ये है कि कुछ लड़कियां साड़े नौ घर से बाहर निकलती है मैं ये कहता हूँ कि इतनी लड़कियां साड़े नौ बजे घर से बाहर निकले इतनी लड़कियां कि ऐसे लोग खौफ जदा हो जाएं कि ये हो किया राया और किसी का माई का लाल किसी को चूना सके आप परेशान मत होगी है प्रीज बहुत बहुत शुक्रिया सुदीर सार यहां से रोन निकल रहे हैं और ये तकरीबन आदे घंटे में आपके घर पहुँच जाएंगे और अब आप सब सुनिये इसी तरह हमारे घर की एक लड़की थी निर्भया जिसका रेप किया गया था और रेप करने के बाद मार दिया गया था सुदीर जी की तरह लड़कियों के बारे में सोच इसकी भी थी मुकेश की जो इस रेप केस में प्राइम एक्यूस्ट है कि गलती निर्भया की थी कि वो साड़े नौ वजे घर से बाहर निकली अब हम क्या कर सकते हैं इस माशरे को ठीक कर सकते हैं और कम से कम ये के जो निर्भया चली गई कम से कम निर्भया को उपर जाके तो इतना इत्मिनान हो कि जो मेरे साथ हुआ वो कभी किसी के साथ ना हो